नमस्कार, welcome to StudyIQ। मैं हूं prashant dhawan। Donald Trump मरते मरते बचे हैं और मैं आपको ये बता दूं, ये जो Donald Trump की इमेज है, अब यहाँ पे आप देख पाओगे इनके कान से खून निकल रहा है। जो आदमी Trump को मारने की कोशिश कर रहा था उसने Trump पे गोलियां चलाई। एक गोली ने Trump के कान को बुरी तरीके से इंजर किया। Trump के कान से खून निकल रहा था, मरते मरते बचे हैं Trump. कुछ ही इंचेस अगर वो गोली थोड़ी सी राइट या लेफ्ट होती तो Donald Trump मर सकते थे और आप सोच सकते हैं अमेरिका में दंगे हो सकते थे लार्ज स्केल पर। मगर जो विजुअल सामने आए हैं, पूरी दुनिया शॉक्ड है कि यहाँ पे हो क्या रहा है। एक ऐसा आदमी जो लग रहा है कि बहुत आसानी से जो बाइडेन को हराकर यूएसए का अगला प्रेसिडेंट बन जाएगा, इसे मारने की कोशिश की जाती है एक rally में। और सोशल मीडिया पे हर एक आदमी ये फोटो शेयर कर रहा है। इलॉन मस्क ने ट्विटर पे ये फोटो शेयर करी और 50 मिलियन से ऊपर व्यूज आ रखे हैं। पूरी दुनिया देख रही है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में हो क्या रहा है। और जो ये वीडियो है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि किस तरीके से Trump पे गोली चलाई गई और उसके बाद Trump ने क्या चैंपियन वाला रिएक्शन दिया। जी मैं यही कहूंगा, देखो भाषण देने में और जब आप पे गोली लगती है और गोली लगने के बाद भी क्राउड को देखकर ये बोलने में कि हम लड़ेंगे, बहुत ब्रेवरी चाहिए होती है। मैं आज खुद कहूंगा ये Trump ने दुनिया के सामने साबित कर दिया है कि सिर्फ ये स्टेटमेंट्स नहीं देते, अंदर से भी इनमें बहुत फाइट है। नाउ ये जो वीडियो है ध्यान से देखना। Trump इस वक्त Pennsylvania, यूएसए की एक स्टेट है Pennsylvania, वहां पर एक छोटा सा रूरल एरिया है, उधर भाषण दे रहे हैं।
See something that said, take a look at what happened.
ना यहाँ पे मैं बता दूं, जो असैसिन था उसके पास ए आर फिफ्टीन राइफल थी। अगर आप सोच रहे हैं कि यूएस में ए आर फिफ्टीन राइफल इसको कैसे मिल गई, इंडिया में हमारे यहाँ बंदूकें मिलना बहुत मुश्किल होता है, यूएसए में बंदूकें खरीदना रिलेटिवली आसान होता है। तो उसके पास एक राइफल थी। सबसे ज़्यादा अजीब बात यह है कि उस असैसिन के पास दूर निशाना लगाने का भी इक्विपमेंट था और उसने लगातार बहुत सारे राउंड फायर किए। बताया जा रहा है कि Trump की सीक्रेट सर्विस का भी एक आदमी मारा गया, आसपास कई लोग इंजर भी हुए हैं। और इस वक्त देखो Trump के कान पर गोली लग चुकी है, Trump ब्लीड कर रहे हैं और नीचे या गिर गए हैं। अब आप देखोगे ये उठ के खड़े होंगे और क्राउड को बताएंगे कि हम लड़ेंगे। ये जो विजुअल्स हैं ये बहुत स्पेशल है।
Got you, sir. I got you, sir. Let me get my shoes, sir.
Hold that in your head. It's bloody.
So we gotta move to the car.
आप देखोगे सीक्रेट सर्विस को ही पता नहीं है गोलियां कहां से चल रही है, किसने गोली मारी है। हर तरफ से उनको घेर रखा है कि गोली चले भी तो एक बार को इनको गोली लग जाए, Trump बच जाए।
Watch out.
और ये दिस इज द फाइट।
मैं आपको बता दूं, Trump का जो ये जेस्चर है, जो फोटो, जो विजुअल सामने आई है, इतिहास में याद रखी जाएंगी। This is historic. ये Trump का ओवरऑल आप कह लीजिए, ये Trump की मेमोरी होगी आने वाले कई दशकों तक। और अभी देखो जो बाइडन, जो Trump के मेन प्रतिद्वंदी हैं, जिनके साथ अभी ये डिबेट भी करेंगे। अब देखो, वैसे आप अगर मुझसे पूछे, Trump को जीतना चाहिए ये यूएस इलेक्शंस। मुझे लगता नहीं है कि बाइडन ऑलरेडी जिस टाइप के वो ब्लंडर्स कर चुके हैं, जैसे उनकी स्टेटमेंट्स आ रही हैं, Trump को वैसे ही बड़ा एडवांटेज था। अब जो ये assasination का अटेम्प्ट हुआ है Trump पे और ये जो बच के सामने आए हैं, इससे तो देखिए जो कुछ बचे कुचे लोग थे, जो सेंट्रिस्ट थे यूएसए में, जिन्होंने अभी डिसाइड नहीं किया था कि किसको वोट करेंगे, मोस्ट प्रॉब्ली उनके वोट्स भी Trump को पड़ने वाले हैं। Trump आसानी से वापस यूएस के प्रेसिडेंट बन जाएंगे, अनलेस फिर से ये अटेम्प्ट होता है और अगली बार असासिन सक्सेसफुल हो जाता है। खैर, बाइडन ने अभी के लिए ये कहा है कि अमेरिका में हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है। वेल, अजीब सी स्टेटमेंट है इनके यहाँ बंदूकें तो ओपनली बिक रही होती है, तो बंदूकों से कई बार लोग मारे जाते हैं। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा गन रिलेटेड जो वायलेंस है वो आपको यूएसए में मिलेगा। मगर इस वक्त जो बाइडन समेत यूएसए की कई फेमस पर्सनालिटीज़ कह रहे हैं कि जो Trump के साथ हुआ है ये बहुत गलत है। ना ये सब कुछ हुआ कैसे, ये मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख पाओगे ये वो इलाका है जहाँ पर Trump अपनी rally कर रहे थे यूएसए की स्टेट Pennsylvania में। इधर आप देख पाओगे यहाँ पर थे Trump और इनके सपोर्टर्स, और जो आदमी जिसने Trump पे गोलियां चलाई ये यहाँ पर छुपा हुआ था इस बिल्डिंग के ऊपर। इसके पास ए आर फिफ्टीन राइफल थी। और सबसे ज़्यादा अजीब बात मुझको यहाँ पर ये लगी है, देखो अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि Trump पर जब ये आदमी गोलियां चला रहा था तो Trump के, Trump की टीम के जो काउंटर स्नाइपर्स हैं उनको दिखा नहीं ये आदमी? वेल, उनको दिखा, और जो विजुअल सामने आए हैं बहुत ज़्यादा चिंताजनक है। ना ये जो विजुअल है आपके सामने, ध्यान से देखना, ये Trump की rally है, Trump के सपोर्टर्स, और ये यहाँ पे Trump है। Trump अभी खड़े हैं, इन पर गोली अभी तक चली नहीं है। एक बात नोट करना, ऊपर यहाँ पे एक और स्नाइपर है, इसको कहा जाता है काउंटर स्नाइपर। जिस लेवल की सिक्योरिटी Trump को मिलती है तो दो चार काउंटर स्नाइपर्स हमेशा इनके आसपास रहते हैं, depending on the venue. Modi ji की टीम में भी आपको ऑलमोस्ट यही मिलेगा, पुतिन की टीम में भी ये कॉमन प्रैक्टिस है कि अगर मान लो कोई इंपॉर्टेंट आदमी है, उस पर कोई स्नाइपर अटैक कर रहा है, तो उस स्नाइपर को अटैक करने के लिए एक काउंटर स्नाइपर हमेशा तैयार रहता है। ना जो चीज़ दुनिया को अजीब लग रही है वो ये है कि इस काउंटर स्नाइपर को दिख रहा था वो आदमी जो Trump पे गोली चलाने वाला था। लिटरली आप देखोगे इसकी जो बंदूक है वहां पे पॉइंटेड है, मगर it appears के ये जो काउंटर स्नाइपर है ये भी वेट कर रहा था कि पहले तू गोली चला ले फिर मैं रिप्लाई दूंगा। इधर आप देख पाओगे।
And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a Couple of months old, and if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
ये मुझे बहुत अजीब लगा कि जब तक उस आदमी ने गोली नहीं चलाई, काउंटर स्नाइपर ने अपनी तरफ से गोलियां नहीं चलाई, ऑलमोस्ट वो वेट कर रहा था कि मुझे रीजन मिले गोली चलाने का। This is very strange. नहीं तो Trump की लेवल की जो सिक्योरिटी आपको दिख रहा है दूर से कि एक आदमी बंदूक लेकर तैयार है, वो गोली चलाने वाला है, you should act. मगर बात देखिए यहीं पे ख़त्म नहीं होती, पूरी दुनिया बहुत सवाल उठाएगी कि यहाँ पर हुआ क्या था, क्योंकि ये सब अटैक्स होने से पहले टकर कार्लसन यूएसए में बहुत ही फेमस जर्नलिस्ट है, इन्होंने कई बार मीडिया के सामने ये कहा था कि इनके हिसाब से Trump पर अटैक होगा, एक असैसिनेशन अटेम्प्ट Trump पे किया जाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे जो इनकी ये वीडियो है आज से कुछ टाइम पुरानी, ये आज के समय काफ़ी वायरल हो रही है।
In order to impeach him again. It didn't work. He came back. Then they indicted him. It didn't work. He became more popular. Then they indicted him three more times, and every single time his popularity rose. So if you begin with criticism, then you go to protest, then you go to impeachment, now you go to indictment, and none of them work. What's next? I mean, let, you know, graph it out, man. We're speeding toward assassination, obviously.
ना ये यहाँ पर कह रहे हैं कि देखिए Trump पर केस करने की कोशिश करी गई, उनको जेल भेजने की कोशिश करी गई, दुनिया भर के केस करने की कोशिश करी गई। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए यूएसए में एक कुछ एक इंटरनल पावर है, वो चाहती नहीं है कि Trump आगे बढ़े। अब जब वो सब चीज़ें काम नहीं कर रही तो इवेंचुअली इन दी एंड मामला कहाँ जाएगा, असैसिनेशन की तरफ। तो ये जो पुरानी इनकी वीडियोज़ हैं ये आज के समय सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रही है। और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये है कि ये तो बताइए कि जिस आदमी ने गोली चलाई थी Trump पर उसका क्या हुआ, वो मर चुका है। जैसे मैंने आपको बताया जो काउंटर स्नाइपर था वो तैयार था, उसने डिले कर दिया अटैक करने से पहले, मगर इवेंचुअली जैसे ही उसको दिख गया कि वो आदमी Trump पे गोली चला रहा है तो काउंटर स्नाइपर ने उस आदमी को मार दिया। वो विजुअल्स मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग इमेजेस सामने आई है वहां पर। बट अब ये बात तो तय है यूएसए में लोग अब खुलकर कहेंगे I support Trump. Elon Musk ने भी इस पर ट्वीट करनी स्टार्ट कर दी है। इससे पहले ये अपने जो फंड्स थे बहुत सारे वो भी दे चुके हैं Trump को कि आप election लड़िए। और अब ना सिर्फ इलॉन मस्क, आप देखोगे बहुत सारे प्रोमिनेंट अमेरिकन खुल के Trump के समर्थन में आएंगे। ये एक गेम चेंजिंग मोमेंट है in the history of the United States. तो आने वाले समय में देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सी डिटेल सामने आएंगी, तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लाता रहूंगा। फाइनली यहाँ पे आपसे एक सवाल पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि देखिए अब चैट जीपीटी में किस कंट्री का एपीआई ट्रैफिक आपको नहीं दिखेगा। जब चैट जीपीटी से आप सवाल पूछते हैं तो चैट जीपीटी दुनिया भर के कंट्रीज का जो इंटरनेट है वहां से नॉलेज निकाल कर आपको देता है जवाब। मतलब इंटरनेट की जो नॉलेज है वहां पर उस कंट्री की बेस्ड, वहां से आपको देता है जवाब। तो हाल ही में किस कंट्री का एपीआई ट्रैफिक चैट जीपीटी की जो कंपनी है ओपन एआई, इसने ब्लॉक कर दिया है कि यहाँ से तो कोई जानकारी आपको नहीं मिलेगी इनके इंटरनेट जोन से। तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, रशिया, चाइना, म्यांमार या फिर वियतनाम। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही आंसर क्या है।
और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि StudyIQ का यूपीएससी बैच प्रतिज्ञा ये शुरू हो चुका है। इसकी जो एनरोलमेंट है शुरू हो चुकी है। इसकी जो क्लासेस हैं ये 18 जुलाई 2024 से स्टार्ट हो जाएगी। तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको ये मिलेगा लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। यहाँ पे आप StudyIQ का जो प्रतिज्ञा बैच है ये कर सकते हैं परचेज, बट जो प्राइस यहाँ पर लिखा है ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and the prices will start falling. Pratigya batch में देखिए मेन खास बात यह है कि आपका प्रीलिम्स जैसे ही क्लियर होता है आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। StudyIQ आपको ऑप्शन देगा कि अगर आप चाहें तो दिल्ली आ सकते हैं, StudyIQ के साथ रहिए, यहाँ पे आपका जो खर्चा है रहने का, खाने पीने का, StudyIQ उठाएगा। मेंस की तैयारी करेंगे मिलकर, इंटरव्यू की तैयारी करेंगे and we will make sure that you reach your destination. तो ये जो प्रतिज्ञा बैच है इसमें आप कर सकते हैं एनरोल। 18 तारीख को पहली क्लास स्टार्ट हो जाएगी। This will be a fresh batch, बिल्कुल फर्स्ट क्लास से आप पॉलिटी, हिस्ट्री, वेरियस और टॉपिक्स फ्रॉम द बिगिनिंग पढ़ेंगे। So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.